Hello everyone, this is Shagun. हम Chapter 7 पढ़ रहे थे जिसमें कि हमने, जिसमें ह्यूमन एनवायरनमेंट के बारे में बात की थी, जिसका हम पहला पॉइंट यानी कि settlement कवर कर चुके थे। और आज हम देखेंगे कि ट्रांसपोर्ट के बारे में क्या बातें लिखी हुई हैं इस चैप्टर में, क्या-क्या बताया है ट्रांसपोर्ट के, क्या-क्या बताया है ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड। हम्म? तो ट्रांसपोर्ट तो सुनकर ही समझ में आ रहा है। देखो यहाँ पर जितने भी वर्ड्स हैं ना वो बहुत ही क्लियर है। Settlement, सेटल होना, ट्रांसपोर्ट यानी कि हमारे, अ, व्हीकल से रिलेटेड होगा, कहीं ना कहीं होगा ये, और फिर communication. तो ये सारी चीज़ें हम वर्ड्स से तो सब कुछ समझते हैं, लेकिन इसके अंदर क्या बात लिखी हुई है वो देखना है थोड़ा सा। ज़्यादा कुछ डिफ़िकल्ट नहीं है इसमें, बहुत ईजी है। डिफ़िकल्ट चैप्टर्स तो अब हो गए, अब सब ईजी ईजी बचा हुआ है। ट्रांसपोर्ट के बारे में बात किया है कि अगर तुमसे कोई पूछता है कि what is transport, तो क्या बोलोगे? हम्म, क्या बोलोगे? तो बोल देना transport is the means by which people and goods move. Transport एक ऐसा ज़रिया है जिससे कि हम और हमारा सामान एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकता है। सिंपल, भाई यही तो हुआ ना transport. Transport is a means, uh, by which people and goods move. ठीक है भाई। फिर लिखा हुआ है कि फिर से कंपेयर करने लगे कि उन दिनों की बात है, कब? जब, अ, व्हीकल्स वगैरह नहीं हुआ करते थे, दिमाग नहीं होता था लोगों के पास, रहने के लिए घर नहीं होता था, उस समय की बात अगर करें तो लोग क्या करते थे, उनको एक जगह से दूसरी जगह तक ट्रैवल करने के लिए बहुत ही, आ, कह सकते हो बहुत ज़्यादा टाइम लगता था। और वो चलते कैसे थे, कहने का मतलब वो जाते किससे थे, या तो वो किसी, अ, जानवर के थ्रू जाएं, घोड़े की सवारी करके जाएं, गधे की सवारी करके जाएं, मतलब ऐसे ही, और या तो फिर वो, अ, पैदल जाएं, हम्म, और यही हो सकता है। यहाँ पर क्या दिया हुआ है इन्होंने, इन्होंने लिखा है in the early days it took a great deal of time to travel long distance. पहले के समय में, अ, क्या होता था ना कि, अ, इतना ट्रांसपोर्ट सिस्टम इतना अच्छा नहीं, अच्छा क्या था ही नहीं, तो हमें डिस्टेंस ट्रेवल करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता था। People had to walk and used animal to carry their, uh, goods. मतलब लोग तो पैदल चलते थे और अपना सामान, अ, जानवरों पे लाद देते थे कि भैया चलो तुम भी चलो हमारे साथ, ऐसा होता था। फिर क्या हुआ, किस्मत का पहिया पलटा, मतलब किस्मत का होता है ना, बोलते हैं डायलॉग मारते हैं ना, तो यहाँ पे ट्रांसपोर्ट का पहिया पलटा। कैसे पलटा, देखो, invention of the wheel made transport easier. कुछ ऐसा हुआ जिससे कि ट्रांसपोर्ट ईजियर हो गया। कैसे ईजियर हो गया, with the passage of time difference With the passage of the time different means of transport developed, but even today people use animal for transport in our country. कहने का मतलब ये है कि इन्होंने कहा है कि वक्त के साथ साथ ट्रांसपोर्ट में बहुत ज़्यादा चेंजेस आए हैं, डेवलपमेंट हुआ है, लेकिन आज भी ऐसा है कि बहुत से लोग एनिमल्स का यूज़ करते हैं ट्रांसपोर्ट वगैरह में। जैसे किन एनिमल्स का यूज़ करते हैं, जैसे कि डंकी <laughs> मतलब गधा, और फिर म्यूल्स। म्यूल्स क्या होता है, खच्चर बोला जाता है, इनका अभी बताएंगे इनका यूज़ कहाँ होता है। फिर bullocks and camels are common. देखो कैमल्स तो डेजर्ट एरिया में इनका यूज़ कर लेते होंगे, जो रूरल एरियाज़ के लोग होते होंगे एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने के लिए। और कैमल को हम ऐसे घूमने वगैरह के लिए भी ऐसे फ़ोटो फोटो वोटो खिंचवाने के लिए यूज़ कर लेते हैं, वो तो चलो एक अलग की बात हो गई। बाकी यहाँ पर जो गधों की बात की गई है और खच्चरों की बात की गई है, इनका इस्तेमाल ना जो ब्रिक फील्ड होती है ना, जहाँ पर ईंट बनती है, तो वहाँ पर इनका यूज़ होता है ताकि ये ईंटों को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाते हैं। हम्म, और भी होते होंगे तो भाई देख लेना क्या होते हैं। और then last में बोला है कि साउथ अमेरिका का जो एंडीज़ माउंटेन है, साउथ अमेरिका में एंडीज़ माउंटेन में एक जानवर है लामास, वो यूज़ किया जाता है, मतलब वहाँ पर उसको यूज़ करते होंगे। जैसे ये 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 है वो जानवर जिसको ट्रांसपोर्ट वगैरह में यूज़ करते हैं। ट्रांसपोर्ट अब एग्जैक्ट ये वर्ड इसके लिए सही नहीं है, हम्म, मतलब इनका यूज़ कर सकते होंगे एक जगह से दूसरी जगह थोड़ी दूरी पर। अब इतनी नहीं है कि पंद्रह बीस किलोमीटर इनको चला देते होंगे, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन हाँ कहीं थोड़ा बहुत इस्तेमाल इनका होता है। वहीं अगर तिब्बत की बात करें तो वहाँ पे याक्स होती हैं जिनका इन सब चीज़ों में यूज़ किया जाता है। ये तो भैया एनिमल्स यानी कि जानवरों का योगदान हो गया ट्रांसपोर्ट में। और अब हमें ये देखना है कि ह्यूमंस ने क्या दिमाग लगाया ट्रांसपोर्ट को ईजी करने के लिए। तो चलो भाई बात करते हैं ह्यूमंस ने क्या ऐसा किया। फिर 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 इनकी बकवास थोड़ा सा सुन लेते हैं और इन्होंने क्या लिखा है यहाँ पे। The early traders from other countries use to take several months to reach India. जो अर्ली ट्रेडर्स थे, पहले के वक्त की बात है, तो वो क्या करते थे, वो उनको इंडिया आने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता था। अब भाई ऑब्वियस सी बात है, उस समय इतना ज़्यादा साधन नहीं थे, शिप्स इतने नहीं अच्छे हुआ करते थे, एरोप्लेन्स नहीं थे, तो एक कंट्री से दूसरी कंट्री ट्रैवल करने में तो टाइम लगेगा ही। They took either the sea route और लैंड रूट्स। या तो वो सी रूट फॉलो करते थे या तो लैंड रूट फॉलो करते थे। अब सी रूट के टाइम पे अगर सोच रहे हो कैसे आते होंगे, तैर के आते होंगे, तो नहीं, तैर के नहीं आते होंगे। हम लोगों ने पुरानी पुरानी मूवीज़ देखी हैं जिसमें बड़ी बड़ी शिप्स यूज़ कर ली जाती हैं, जो सिर्फ डिपेंड करती हैं कि आ, पानी का बहाव किस तरफ है, उसके थ्रू वो मूव करती हैं, और भी चीज़ें होती हैं।
और लैंड रूट यानी कि पैदल चलते चले जा रहे हैं, पहुँच ही जाएंगे, आज नहीं तो कल किसी न दिन पहुँच ही जाएंगे, तो ये उनका साधन था। फिर क्या हुआ, धीरे धीरे ह्यूमन का दिमाग, इंसानों का दिमाग में वृद्धि हुई और उन्होंने एरोप्लेन बनाया, जिससे क्या हुआ, ये तो फिर बहुत ही फास्टर हो गया। Now it takes only six to eight hours to travel from India to Europe. अब एरोप्लेन से आओगे तो भैया छः से आठ घंटे में पहुंच जाओगे इंडिया से यूरोप या फिर यूरोप से India. Modern means of transport the saves times and energy. इस modern means of transport the saves time and energy. और ये ट्रांसपोर्ट से क्या हो रहा था, हमारा टाइम भी बच रहा था, एनर्जी भी बच रही थी। टाइम कैसे बच रहा था भैया, हम कम समय में ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर पा रहे थे। और एनर्जी यानी कि अब हमें इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ रही, भाई पैदल चल के जा रहे हैं तो अब तो बैठ के आराम से एसी में बैठ के चले जाते हैं, कोई टेंशन नहीं। हाँ, तो ह्यूमन ने जो इन्वेंशन किया, जो डेवलप किया ट्रांसपोर्ट एरिया को, ट्रांसपोर्ट सेक्टर को, तो वो किन फैक्टर्स के थ्रू किया, roadways, railways, waterways and airways. उन्होंने ये four major means of transports को सामने रखा कि भैया आप जाओ, जहाँ जाना है, जैसे जाना है, ये इतने सारे तुम्हारे पास साधन हैं, अब आप आराम से जा सकते हैं। तो भाई बात कर लेते हैं कि आखिर Roadways में ऐसी क्या खासियत है। और हम सभी जितने भी आम लोग हैं, कॉमन लोग, गरीब लोग, हाँ भाई हम भी गरीब ही हैं, तो क्या है ना कि हम लोग रोड से चलते हैं ज़्यादातर। अब इतने पैसे वाले नहीं कि हवाई जहाज़ की यात्रा करें या फिर शिप से जाएं, इतना तो भाई हमारी औकात नहीं है। The most commonly used means of transport, especially for short distances, are roads. मतलब जो हम शॉर्ट डिस्टेंस के लिए यूज़ करते हैं, वो ट्रांसपोर्ट यूज़ करते हैं, वो बेसिकली ज़्यादातर डिपेंड करता है रोड्स पे। रोड्स एक ऐसा मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, या फिर कह सकते हो कि एक ऐसा सोर्स है जहाँ पर हम ज़्यादातर जो डिस्टेंस है ट्रेवल करते हैं रोड्स के थ्रू। हम्म और वो रोड्स क्या होती है, मेटल्ड होती हैं और अनमेटल्ड। मतलब हम गांव वगैरह में अगर हम देखें, गांव वो भी बहुत वैसे गांव जहां बिल्कुल ही ग्रोथ नहीं हुआ है अभी तक, तो वहीं पर ही कच्ची रोड देखने को मिलेंगी। अदरवाइज़ गांव वगैरह में भी जो हमारे यहाँ फुटपाथ में पत्थर बिछे होते हैं ना, वहाँ पर गलियों में भी उसी तरह से, अगर सीमेंटेड रोड नहीं है, मतलब डामर रोड नहीं है अगर वहाँ पे, तो फिर आ, वो पत्थरों की बिछी हुई होती है उनके जो रोड्स होती है गलियों में, तो वहाँ भी इतना नहीं है। लेकिन हाँ, जो बहुत ही बीहड़ इलाके हैं जहाँ पर अभी तक किसी भी तरह का कोई भी डेवलपमेंट नहीं हुआ, वहाँ पर तुम्हें कच्ची रोड देखने को मिलेंगी। अदरवाइज़ हर जगह पक्की रोडें ही हैं। तो मेटल यानी कि पक्की रोड को कहते हैं और अनमेटल्ड यानी कि कच्ची। हम्म, तो भैया रोड भी दो तरह की हो गई, मेटल्ड और अनमेटल्ड। फिर लिखा हुआ है the plains have a dense network of road. जो प्लेन एरियाज होते हैं ना, मतलब जहाँ पर पहाड़ वहाड़ नहीं है, एकदम प्लेन सरफेस है, तो वहाँ पे रोड्स ज़्यादा होती हैं क्योंकि वहाँ पर इजीली उनको, उनका कंस्ट्रक्शन हो सकता है। लेकिन जब हम पहाड़ों की तरफ बढ़ते हैं तो वहाँ पर हमें रोड्स कम देखने को मिलती है क्योंकि वहाँ पे कंस्ट्रक्शन थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है, फॉरेस्ट वगैरह में, डेजर्ट में, हैवी, इवन, हाई माउंटेन्स वगैरह में। हम्म? फिर एग्जाम्पल दिया है कि जो मनाली और लेह का हाईवे है, मनाली और लेह को जोड़ने वाला हाईवे हिमालयन माउंटेन्स में, वो वर्ल्ड का हाईएस्ट Roadways है। रोड मतलब देखा होगा अगर गए होगे कभी, नहीं तो फिर इमेजेस में देख लेना, तो वो वर्ल्ड का हाईएस्ट हाईवे है, Roadways है। फिर बात की गई है कि जो रोड्स होती हैं वो अगर वो ज़मीन के अंदर बनाई गई हों तो उनको क्या बोलते हैं, तो उनको सबवेज बोलते हैं। ये इमेज है ना, ये वो रोड्स हैं जो ज़मीन के अंदर टनल बनी हुई हैं, ज़मीन के नीचे से जा रही हैं। Then उसके बाद अब भाई ज़मीन के नीचे की बात हो गई, अगर हम ज़मीन के ऊपर की बात करें तो फ्लाईओवर्स बोलते हैं। तो ये तो हो गया Roadways का। Roadways में क्या बताया, कुछ नहीं बताया, बस ये बताया कि जो शॉर्ट डिस्टेंस है वो ज़्यादातर हम रोड्स के थ्रू ट्रैवल करते हैं। रोड्स दो, दो तरह की रोड्स हमें देखने को मिलती हैं, मेटल्ड और अनमेटल्ड। दूसरी तीसरी बात ये बताइए कि भैया जो प्लेन एरिया होते हैं वहाँ पे डेंस नेटवर्क है रोड्स का, और जो फॉरेस्ट या फिर कह सकते हो हिली एरियाज हैं वहाँ टेरेंस वगैरह, वहाँ पे जो अब रोड्स हैं उनको थोड़ा सा कंस्ट्रक्ट करने में डिफ़िकल्टी होती है, तो वहाँ पर इतनी ज़्यादा रोड्स वगैरह नहीं देखने को मिलती हैं। फिर वही बात बताएगी कि मनाली लेह वाला जो हाईवे है वो वर्ल्ड का हाईएस्ट, हाईएस्ट Roadways है। फिर, फिर नेक्स्ट बोला है कि जो ज़मीन के अंदर रोड्स बनाई जाती हैं उनको सबवेज या फिर अंडरपास बोलते हैं। एंड इन द लास्ट जो ज़मीन के ऊपर से हाईवे निकलता है या फिर flyover, तो उसको flyover बोलते हैं। ये तो बात हो गई Roadways की। रेलवे की अगर हम बात करें तो ट्रेन्स का हम यूज़ बेसिकली क्यों करते हैं? तुम कह रहे हो, सोचोगे कि हम तो भैया जब लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करना होता है तो हम तो भाई ट्रेन से जाते हैं, तो बढ़िया से एसी वाली कोच में बुकिंग कराते हैं और फिर मज़े से जाते हैं। तो हाँ वो तो चलो ठीक है, वो तो एक फैक्टर है ही। दूसरा फैक्टर ये है कि जो हैवी गुड्स होते हैं, जो सामान होता है वो एक स्टेट से दूसरी स्टेट तक भी पहुंचाया जाता है ट्रेन्स के थ्रू। लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल करती हैं ट्रेन्स, जो कि सामान को जल्दी और कम कॉस्ट में एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचा देती हैं। ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे इंडियन Railways. पहला पॉइंट ये है, the railways carry heavy goods and people over long distances quickly and cheaply. जो रेलवे है वो हैवी गुड्स को लॉन्ग डिस्टेंस तक पहुंचाता है आ, लोगों को और सामान को जल्दी और कम कॉस्ट में, यानी कि चीपली, जो यहाँ पर लिखा हुआ है। नाउ अब क्या होता है कि आ, पहले के टाइम जो इन्वेंशन था स्टीम इंजन का, देन क्या होता है, the invention of the steam engine and the industrial revolution helped in speedy development of rail transport. पहले तो ट्रेन वगैरह कुछ थी ही नहीं, लेकिन जब ट्रेन की स्टार्टिंग हुई तो स्टार्टिंग उसकी स्टीम इंजन से हुई। ये जो ट्रेन तुम्हें दिख रही है छुक छुक, हम्म, तो, अ, जो आज हम ट्रेन्स देखते हैं ना, एकदम आज तो बुलेट ट्रेन का ज़माना है, आजकल हम एक्सप्रेस ट्रेन्स देखते हैं जो बहुत स्पीड से चलती हैं, लेकिन पहले क्या होता था ना कि स्टीम इंजन पे बेस्ड, अ, ट्रेन्स चलती थी। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन यानी कि, यानी कि औद्योगिक क्रांति, जिसको तुम बोल सकते हो कि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के थ्रू इंडस्ट्रियल सेक्टर में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ, बहुत तेज़ी से उस, अ, इंडस्ट्रियल सेक्टर बढ़ा, ग्रोथ किया, और इससे क्या हुआ कि जो रेल ट्रांसपोर्ट था उसमें भी डेवलपमेंट हुआ। डेवलपमेंट किस तरह से हुआ? Diesel and electric engines have largely replaced the steam engine. Diesel और इलेक्ट्रिक, अ, से, अ, चलने वाले इंजन ने अब, अ, स्टीम इंजन को रिप्लेस कर दिया था। स्टीम इंजन से कहा भाई अब तुम्हारा काम जो है ख़त्म हो गया है, तुम भाई इतने दिनों के मेहमान थे, अब हमारी बारी, अब जो ट्रेनें हैं वो डीजल और इलेक्ट्रिक के थ्रू चलेंगी। स्टीम इंजन ने कहा चलो ठीक है हम चले जाते हैं, तुम ही अपना भौकाल जमा लो। ठीक भाई। फिर क्या हुआ, in the places super fast trains have been introduced to make the journey faster. फिर क्या हुआ, इनकी जगह पे सुपर फास्ट ट्रेन्स आई, जिसने क्या किया, जर्नी को बहुत ईजी और फास्ट कर दिया। हम बहुत जल्दी एक जगह से दूसरी जगह तक पहुँच जाते हैं ना एक्सप्रेस ट्रेन से बैठकर। हम्म, ये जो एग्जाम, ये इमेज है, ये तुम्हारी, अ, सुपर फास्ट ट्रेन है। And the second point is, यानी कि next point is the railway network is well developed over the plain area. वही बात जब हमने Roadways के बारे में बताया था तो वहाँ पर भी जो रोड का नेटवर्क था वो प्लेन एरिया में बहुत ज़्यादा डेंस था, क्योंकि वहाँ पे कंस्ट्रक्शन ईजी होता है, लेकिन टेरेंस वगैरह में डिफिकल्ट होता है। सेम चीज़ इज रिटर्न है, द रेलवे नेटवर्क जो है वो प्लेन एरियाज में बहुत अच्छा है। वहीं अगर हम बात करें पहाड़ों की तो वहाँ पर है लेकिन बहुत कम है, क्योंकि वहाँ डिफिकल्टी होती है। बट फ्यूअर इन लिखा हुआ है ना, but fewer in number. Then and the last, Indian railway network is well developed, well developed है इंडियन का रेलवे नेटवर्क और एशिया का सबसे लार्जेस्ट नेटवर्क है। तो ये रहा तुम्हारा Railways का। ट्रांसपोर्ट का नेक्स्ट पार्ट waterways. क्या है waterways? Early days waterways were used for transportation. पहले के समय में waterways को यानी कि पानी के रास्ते को ट्रांसपोर्ट के, अ, लिए यूज़ करते थे, मतलब waterways ट्रांसपोर्ट का एक ज़रिया था। कैसे था, क्यों था? Waterways are the cheapest, waterways are the cheapest for carrying heavy and bulky goods over long distance. कहा जाता है कि जो waterways है वो बहुत ही चीपेस्ट है, मतलब कम खर्चे में आप एक हैवी गुड्स या बोल सकते हो भारी सामान लॉन्ग डिस्टेंस तक ले जाते थे, लंबी दूरी तय करके ले जा सकते थे।
अब बात, और आज भी ऐसा है, हमें अगर हैवी और बल्कि गुड्स अगर एक कंट्री से दूसरी कंट्री अगर ट्रांसफ़र करना होता है तो वो हम ना ही एरोप्लेन्स के थ्रू और ना ही ट्रेन्स के थ्रू ट्रांसफ़र करते हैं, वो शिप्स के माध्यम से ही, पानी के ज़रिए ही एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाया जाता है। अब जो waterways है ना, वो टू टाइप्स के हैं, inland waterways और सी रूट्स। क्या होते हैं inland waterways और सी रूट्स, चलिए देखते हैं। Inland waterways वो होते हैं जो किसी भी कंट्री के अंदर जो रिवर्स होती हैं, जो लेक्स होती हैं, उनका इस्तेमाल करके, आ, उनका इस्तेमाल करके गुड्स को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाया जा सके। हम्म, लिखा हुआ है यहाँ पर, inland waterways क्या होते हैं, navigable rivers and lakes are used as inland waterways. जैसे कि सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट, अगर हम कुछ इंपॉर्टेंट inland waterways की बात करें तो वो गंगा ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम है। अभी नेक्स्ट क्लास में ना हम यही पढ़ने वाले हैं, हमें नेक्स्ट, नेक्स्ट चैप्टर में हमें अमेजन रिवर का बेसिन देखना है पूरा और गंगा और ब्रह्मपुत्र रिवर का बेसिन पढ़ना है। तो वहाँ से गंगा ब्रह्मपुत्र का क्लियर हो जाएगा। यहाँ भी ये क्लियर करो कि जो गंगा है वो रिवर है, ब्रह्मपुत्र है वो भी रिवर है। इन दोनों रिवर्स को हम यूज़ करते हैं inland waterways के लिए। मतलब हमारे जो इंडिया में दोनों रिवर्स हैं, इन रिवर्स का हम इस्तेमाल करते हैं एक as a waterways to transfer goods from one area to another. और कहाँ कहाँ पर है, जैसे कि नॉर्थ अमेरिका की ग्रेट लेक है, नॉर्थ अमेरिका की ग्रेट लेक, और वहीं अफ्रीका में नील रिवर है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इनलैंड्स हैं जिनका यूज़ किया जाता है ट्रांसपोर्ट के लिए। वहीं अगर दूसरी हम बात करें सी रूट्स क्या होते हैं, तो सी रूट्स यानी कि समुद्र के ज़रिए सामान को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाया जाए। सामान ही नहीं, लोग भी शिप्स के थ्रू ट्रेवल करते हैं एक कंट्री से दूसरी कंट्री, हम्म, तो वही चीज़ है। Sea routes, sea routes and oceanic routes are mostly, देखो सी और ओशनिक रूट्स में कोई ख़ास डिफरेंस नहीं है, ठीक है। ओशन बड़ा, ओशन एक लार्ज वाटर बॉडी है और सी रूट एक छोटी वाटर बॉडी। एक तरह से जब हम ओशन को किसी कंट्री के लिए डिवाइड कर देते हैं, अब जैसे हमारा इंडियन ओशन है, हमारा ही है, अब उसके, उसके भी दो पार्ट्स हैं ना, अगर ईस्ट में देखें तो बे ऑफ बंगाल है और राइट में देखें तो अरेबियन सी है। पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है, है वो पूरा इंडियन ओशन, लेकिन दो समुद्र में उसको डिवाइड कर दिया है ना, तो वही चीज़ है। Sea routes and oceanic routes are mostly use for transporting merchandise and goods.
मतलब कि हम सी रूट्स और ओशनिक रूट्स को मोस्टली यूज़ करते हैं मशीन्स वगैरह ट्रांसपोर्ट करने के लिए और गुड्स को from one country to another. These routes are connected with the ports, और ये रूट्स ना पोर्ट्स के थ्रू कनेक्टेड होते हैं। फॉर एन एग्जांपल, जैसे कि हमारे बस स्टॉप होते हैं ना, रेलवे स्टेशन होते हैं, ट्रेन कहाँ पर रुकेगी, कोई स्टॉप होगा ना उसका, तो रेलवे स्टेशन होते हैं, बस का भी स्टॉप होता है, बस स्टॉप होता है। उसी तरह से सी रूट का भी, सी रूट में ट्रैवल करने वाले शिप्स का भी एक स्टॉप होता है जिसको पोर्ट्स बोलते हैं। हमारे इंडिया में भी कई सारे पोर्ट्स हैं जहाँ पे शिप्स आते हैं दूसरी कंट्री के और रुकते हैं फिर जाते हैं। तो उसी तरह से हर एक, हर कंट्रीज़ के अपने पोर्ट्स होते हैं जिनके माध्यम से सामान को वहाँ पे उतारा जाता है और उस कंट्री में पहुँचाया जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट पोर्ट्स के यहाँ पर नाम लिखे हुए हैं, जैसे कि, अ, सिंगापुर एंड मुंबई का, अ, न्यूयॉर्क, अ, न्यूयॉर्क और लॉस एंजलिस में जो कि नॉर्थ अमेरिका में पड़ता है, Rio de Janeiro South America में, डरबन एंड केप टाउन ये अफ्रीका में है, सिडनी ऑस्ट्रेलिया और London and Rotterdam in Europe. ये कुछ पोर्ट्स के नाम हैं, इनको तो मैं याद नहीं रखना है, फॉर बस थोड़ा सा माइंड में रखना कि हाँ ये कुछ पोर्ट्स हैं जिनके थ्रू सी रूट होता है, मतलब ट्रांसपोर्ट होता है। हम्म, तो, अ, बस this is all about your waterways. Simple, this is all about waterways. कुछ नहीं था इसमें। waterways में क्या है भाई, पहले के टाइम में waterways को एज अ ट्रांसपोर्ट यूज़ किया करते थे, अ, क्योंकि waterways बहुत ही ज़्यादा चीपेस्ट था। इससे हम हैवी, अ, और बल्कि गुड्स को लॉन्ग डिस्टेंस, लंबी दूरी तक ले जा सकते थे। waterways टू टाइप्स के होते हैं, इनलैंड waterways और सी रूट्स। इनलैंड waterways जैसे कि हमारे कंट्री के अंदर ही जो रिवर्स होती हैं, लेक्स होती हैं, उनका यूज़ करके हम ट्रांसपोर्ट करें। और जैसे कि फॉर एग्जांपल गंगा और ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम हमारे इंडिया में है। नॉर्थ अमेरिका की बात करें तो वहाँ तो ग्रेट लेक है। अफ्रीका की बात करें तो वहाँ नील रिवर है, नील बोलो या नाइल बोलो। देन सी रूट की बात करते हैं तो यहाँ पर शिप्स होते हैं जहाँ जो सामान को ले जाते हैं एक कंट्री से दूसरी कंट्री ट्रांसफ़र करते हैं, और इनके लिए पोर्ट्स बने होते हैं। भाई दूसरी, दूसरी कंट्री में जा रहे हैं तो कहीं तो रुकेंगे ना, तो पोर्ट्स होते हैं उनके अपने अलग-अलग, और कुछ पोर्ट्स के नाम लिखे हुए हैं। तो बस इतना ही है waterways का। क्या होता है Airways? सिंपल है, एरोप्लेन्स और हेलीकॉप्टर्स के थ्रू, अ, ट्रेवल करना Airways हुआ। हम्म, ऐसे लिखोगे एग्जाम में, पिटोगे, नंबर नहीं मिलेगा। पॉइंट वाइज पॉइंट समझते हैं। This is the fastest way of transport develop in the early twenty century. Airways एक फास्टेस्ट ट्रांसपोर्ट, अ, सिस्टम है जिसको अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी में इसको डेवलप किया गया। ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है क्योंकि इसमें जो फ्यूल यूज़ होता है उसकी कॉस्ट बहुत हाई होती है। ठीक है भाई। दूसरी बात है, air traffic is adversely affected by जो एयर ट्रैफिक है, अब देखो नीचे जो हम रोड्स में चलते हैं तो वहाँ तो ट्रैफिक गाड़ियों का ही होता है, ट्रेन के में कोई ट्रैफिक नहीं मिलता है, लेकिन फिर भी कहीं कहीं पे प्रॉब्लम होती है, अगर दूसरी ट्रेन आ रही होती है तो फिर रुकना पड़ता है। लेकिन एयर ट्रैफिक में किस तरह का ट्रैफिक होता है, वहाँ पर क्या जब वेदर अच्छा नहीं होता तो फॉग वगैरह के कारण, स्टॉर्म वगैरह के कारण जो एयर ट्रैफिक या फिर कह सकते हो कि, अम, Airways है, Airways के थ्रू जो ट्रांसपोर्ट है वो थोड़ा सा डिले हो जाता है, उसमें डिस्टर्बेंस आ जाता है। It is the only mode of transport to reach the most remote and distant areas, specially where there are no roads and railways. लेकिन हाँ, इसकी एक खासियत ये है कि ये जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है इसको हम उन एरियाज़ में यूज़ कर सकते हैं जहाँ पर रोड्स नहीं है, जहाँ पर पहुँचना मुश्किल है, किसी भी तरह का कोई सोर्स नहीं है पहुँचने का, तो वहाँ पर ये जो तरीका है, अ, हेलीकॉप्टर के थ्रू जाने और या फिर एरोप्लेन के थ्रू, एरोप्लेन तो नहीं लेकिन हाँ हेलीकॉप्टर से हम उन जगह तक जा सकते हैं जहाँ पर, अ, कोई साधन नहीं होता है पहुँचने का, जैसे कि ऊंची-ऊंची पहाड़ियों में जब भी कहीं पर कुछ फ्लड वगैरह आ जाती है, कोई भी डिज़ास्टर हो जाता है, तो वहाँ पर लोगों को बचाने के लिए हेलीकॉप्टर्स का यूज़ किया जाता है। हम्म? और यहाँ पर सेम ये लिखा भी हुआ है कि helicopters are extremely useful in most inaccessible area, जहाँ तक पहुँचा नहीं जा सकता वहाँ हेलीकॉप्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। And in the time of calamities for rescuing people and distributing food, water, clothes and medicine. जहाँ पर कोई भी वेदर फिनोमेना कह सकते हो कि कोई भी आपत्ति आ जाती है नेचर से रिलेटेड, तो वहाँ पे लोगों को बचाने के लिए, उनको फूड डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, पानी, कपड़ा और मेडिसिन पहुँचाने के लिए हम हेलीकॉप्टर्स का ही यूज़ करते हैं। वहीं अगर एरोप्लेन की बात करें तो एरोप्लेन तो लोगों को या फिर, अ, एक, एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का काम करता है, जो कि बहुत जल्दी पहुंचा देता है, फास्टेस्ट मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, लेकिन थोड़ा सा, अ, कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। हम्म? और फिर ये कुछ इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट्स के यहाँ पे नेम दिए हैं ताकि तुम्हें लगे कि हाँ एयरपोर्ट्स नाम की भी कोई चीज़ होती है, जैसे कि दिल्ली, मुंबई में है, New York, London, Paris, Frankfurt, Cairo, ये कुछ इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट्स यहाँ पर हैं। हम्म? तो बस यही था किसमें, Airways में। इसमें कुछ समझने लायक ऐसा था नहीं, बस कुछ चार पांच पॉइंट्स थे जो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दिमाग में रख लेना, बाकी तो इतने तो होशियार हो ही, तुम्हें क्या ही समझाना, ठीक। फिर हमारा ट्रांसपोर्ट का पूरा ख़त्म हो गया। अब हम तीन, तीन पार्ट्स में ह्यूमन एनवायरनमेंट को क्लासीफाई किया गया था ना, कौन कौन सा, Settlement, ट्रांसपोर्ट और communication. Settlement हो गया, ट्रांसपोर्ट हो गया और अब communication बचा है, उसको हम नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट कर देंगे और साथ साथ एनसीईआरटी के क्वेश्चंस भी, ठीक। तो तब तक के लिए फिर गुड बाय, फिर मिलते हैं अगली क्लास में। टिल then bye bye.